नमस्कार, चार का चक्रव्यूह में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, कौन किसके चक्रव्यूह में फंसा, इस शो में आपको विस्तार से बताएंगे। चक्रव्यूह में आज सबसे पहले बात rakesh tikait की। किसानों के खदेड़ते ही rakesh tikait अब बीजेपी के चरणों में आकर गिर गए हैं और ज्यादातर मुद्दों पर बीजेपी के सुर में सुर मिला रहे हैं। इसी कड़ी में rakesh tikait ने पठान फिल्म के विरोध में भगवा का समर्थन करते हुए कहा, बीजेपी ने इसे बैन की मांग की है। फिर बात करेंगे यूपी पुलिस के चक्रव्यूह में फंसे सपा विधायक irfan solanki की। पुलिस का शिकंजा कसते हुए irfan solanki फूट फूट कर रो रहे हैं। पुलिस के आगे बांग्लादेशियों से कनेक्शन के सारे राज उगल रहे हैं, जिससे अखिलेश की मुश्किलें भी बढ़ने वाली हैं। चक्रव्यूह की तीसरी खबर में बात करेंगे AMU की। अलीगढ़ muslim university के ओल्ड बॉय बिल्डिंग में वकीलों की शराब पार्टी कैमरे में कैद हो गई, जिससे यूनिवर्सिटी में हड़कंप मचा हुआ है। इसी दौरान छात्रों ने शराबियों की लंका लगा दी। चक्रव्यूह की चौथी और आखिरी खबर में बात करेंगे mukhtar ansari की। बाहुबली mukhtar ansari के बेटे अब्बास अंसारी पर गाजीपुर पुलिस ने शिकंजा कस दिया है। अब्बास अंसारी की हिस्ट्री शीट मोहम्मदाबाद कोतवाली में पुलिस ने खोल दी है, जिसमें ऐसे ऐसे आरोप अब्बास अंसारी पर लगाए गए जिसे उसका जेल में सड़ना तय है। तो चक्रव्यूह में सबसे पहले बात फर्जी किसान नेता rakesh tikait की करेंगे, जिनका किसान आंदोलन खत्म होने के बाद गंदी राजनीति का धंधा चौपट हो गया है। अब rakesh tikait न घर के रहे न घाट के, किसानों ने भी उन्हें खदेड़ दिया है। तो ऐसे में वो बीजेपी के सुर में सुर मिलाने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही शाहरुख की फिल्म पठान में दीपिका पादुकोण के भगवा कपड़ों पर विवाद छिड़ा, बीजेपी ने विरोध जताया, हिंदू संगठन सड़कों पर आए, वैसे ही टिकैत भी इन मुद्दे को भुनाने मैदान में कूद पड़े। rakesh tikait ने मोदी सरकार से शाहरुख खान की फिल्म पठान को बैन करने तक की मांग कर डाली। rakesh tikait ने कहा कि भगवा रंग समाज का रंग है, ये उज्ज्वलता का प्रतीक है, ये सूर्य का रंग है, ये समाज का रंग है, ये ना इनका है और ना उनका, इस पर कब्जा नहीं होने देना है। भारत सरकार भी बीजेपी की है तो इस पर बैन लगवा दो, ये भगवा में उलझाएंगे, लेकिन गन्ने पर कुछ नहीं बोलते। इनके चक्कर में मत आओ, अपने आंदोलन पर ध्यान दो, बगैर आंदोलन के ये देश बचने वाला नहीं है। तो एक तरफ rakesh tikait भगवा के समर्थन में खड़े होकर फिल्म को बैन करने की मांग कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ सरकार को हेकड़ी भी दिखा रहे हैं, फिर से आंदोलन की गीदड़ भभकियां दे रहे हैं। लेकिन अब किसानों ने ही टिकैत का विरोध शुरू कर दिया है और कहा कि टिकैत उनका नेता नहीं है।
आगे बात करेंगे योगी के चक्रव्यूह में फंसे अखिलेश के चहेते irfan solanki की, जिन्हें गिरफ्तार कर यूपी पुलिस ने सलाखों के पीछे भेज दिया। दरअसल बांग्लादेशियों के बसाने वाले अखिलेश यादव का विधायक इरफान योगी के एक्शन से फूट फूट कर रो रहा है। जब इस विधायक को महाराजगंज जेल में शिफ्ट किया गया तो इसका चेहरा देखने लायक था। इसकी आंखों में आंसू थे, चेहरे पर उदासी थी, मासूमियत थी और इसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे इससे मासूम कोई हो ही नहीं सकता। लेकिन इसके जो कांड है वो दिल दहला देने वाले हैं। दरअसल irfan solanki पर यह आरोप है कि उन्होंने फर्जी पासपोर्ट से हवाई यात्रा की थी। इसके बाद इन्होंने एक गरीब महिला के प्लॉट पर बनी झोपड़ी में आगजनी करवाई और उस पर कब्जा कर लिया, जिसके सबूत यूपी पुलिस के पास मौजूद हैं। बात यहीं खत्म नहीं होती, एक और बेहद संगीन आरोप में घिरे हैं irfan solanki. आरोप ये है कि इन्होंने एक बांग्लादेशी परिवार के पांच लोगों को गैर कानूनी ढंग से प्रदेश में बसाया है। इस वक्त ये पूरा परिवार जांच एजेंसियों के शिकंजे में है और पूछताछ जारी है। पूछताछ में एनआईए ने ये खुलासा किया है कि ये एक जासूस हो सकता है और देश के लिए एक बड़ा खतरा भी, क्योंकि इसके पास से बांग्लादेश के साथ-साथ भारत का पासपोर्ट मिला है, बांग्लादेश और भारत के आधार कार्ड मिले हैं। और सबसे अहम बात यह है कि ये कई बार पाकिस्तान, बांग्लादेश और अरब देशों की यात्रा कर चुका है। इसके महीने का खर्च दो लाख रुपए है और कमाई का साधन है हवाला कारोबार। ये हवाला कारोबार कई देशों में फैला है। विदेशी मुद्रा, पच्चीस लाख का सोना और करीब साढ़े पंद्रह लाख का कैश इसके पास से बरामद किया गया है और इस जासूस को हिंदुस्तान के पक्के कागज मुहैया करवाए हैं इस सपा विधायक ने। सपा विधायक ने अपने लेटर पैड पर लिख कर दिया कि वो इस बांग्लादेशी को अच्छे से जानते हैं और ये भारत का ही निवासी है। तो चलिए अब बात करते हैं सीएम योगी के चक्रकाल में फंसे AMU की। दरअसल अलीगढ़ बार एसोसिएशन के चुनाव से पहले वकीलों ने एक पार्टी आयोजित किया। ये पार्टी ओल्ड बॉय बिल्डिंग में आयोजित की गई। इस पार्टी के दौरान खुलेआम शराब परोसी की गई। वहीं ये पार्टी चल ही रही थी कि अलीगढ़ muslim university के छात्र आ गए और उन्होंने वकीलों को यूनिवर्सिटी कैंपस में शराब पीते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया, जिसके बाद छात्रों ने जमकर हंगामा किया। साथ ही घटना का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। वहीं वीडियो वायरल होने के बाद यूनिवर्सिटी प्रशासन मामले की जांच में जुट गया है। छात्रों ने इस संबंध में पुलिस में भी शिकायत की है। यूनिवर्सिटी के अंदर शराब का सेवन बहुत ही शर्मिंदगी की बात है और वो भी उस यूनिवर्सिटी में जो कि मुस्लिमों के लिए काफी अहम है। आधा से ज्यादा मुस्लिम आबादी चाहती है कि वो अलीगढ़ muslim university जैसे संस्थान में पढ़े। मुस्लिम की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी से ऐसी घटना सामने आई है, जबकि मुस्लिम समाज में शराब पीना हराम है। फिर क्यों यूनिवर्सिटी के प्रॉक्टर, चांसलर और पूरे प्रशासन के होते हुए इन वकीलों ने कैसे दारू पार्टी कर ली? इस घटना से यूनिवर्सिटी प्रशासन की लापरवाही का अंदाजा लगाया जा सकता है। हालांकि मामले की जांच में पुलिस जुटी है, आरोपियों का पता जल्द ही लग जाएगा और फिर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। चक्रव्यूह की आखिरी खबर में बात करेंगे गैंगस्टर mukhtar ansari की, जो खुद तो ईडी के शिकंजे में फंसा हुआ है, लेकिन बेटे पर भी गाज गिर गई है। mukhtar ansari के बेटे अब्बास अंसारी पर गाजीपुर पुलिस ने भी शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। मऊ के विधायक अब्बास अंसारी की हिस्ट्री शीट मोहम्मदाबाद कोतवाली में पुलिस ने खोल दी है, जिसमें अब्बास पर कई गंभीर आरोप लगाए गए हैं, जिससे अब्बास की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। बता दें कि अब्बास अंसारी पर भड़काऊ भाषण और कई जगहों पर चल रहे आपराधिक मुकदमे उच्च न्यायालय में लंबित हैं। फिलहाल ईडी ने अब्बास अंसारी को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार कर चित्रकूट की जेल में बंद रखा है। वहीं गाजीपुर कोतवाली के महुआबाग क्षेत्र में अवैध तरीके से गजल होटल कॉम्प्लेक्स संपत्ति हड़पने और निर्माण मामले में एक मुकदमा गाजीपुर कोतवाली में भी पहले से दर्ज है। बता दें कि विधानसभा चुनाव के दौरान मंच से अधिकारियों से निपटने का बयान देने और बिना अनुमति रोड शो करने के मामले में शहर कोतवाली में मुकदमा दर्ज है। इसके अलावा 2022 के विधानसभा चुनाव के दौरान बिना परमिशन के जुलूस निकालने और भीड़ इकट्ठा करने पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप था। इस मामले में उनके खिलाफ केस दर्ज है। बता दें कि 4 नवंबर को ईडी की टीम ने mafia mukhtar ansari के विधायक बेटे अब्बास अंसारी को गिरफ्तार किया था। चक्रव्यूह में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।